दन्तेरस पर लोक सोनी चांदी की वस्तुए और बरतन ज़रूर खरीते हैं और इसके पीछे ऐसी मान्यता हैं कि यह दिद जो भी वस्तुओ खरीते हैं उनमी तेरा गुना व्रदी होती है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसी चीजे जो सुना चांदी जितनी है जरूरी होती है धंतीरस के दिन वस्तूओं को घर लाने से पूरे साल आपके घर में बरकत बनी रहती और मालक्ष्मी का अशुरवाद आप और आपके पूरे परिबार पड़ता है आयो जानते हैं कौन से हैं वो पांच वस्तूओं मिट्टी के मूर्ती मिट्टी को पांच तत्वों का प्रतीक माना जाता है और मानेता है कि मिट्टी की मूर्ती की पूजा करने से आपके घर में धन धाने में व्रिधी होती है और सुख सम्रिधी आती है धंतेरस के दिन आप गड़ेश लक्ष्मी की मूर्ती के अलावा कुबेर भगवान की मिट्टी की मूर्ती मी जरूर खन लाने ऐसा करने से आपके धन की देवी और धन के देवता आपके घर में उनका वास होगा और पूरी साल धन की कमीन नहीं हो धंतेरस पर जाड़ु खरीदना जरूरी धनतेरस के दिन घर में जाड़ु जरूर खरीद कर लानी चांचे मानेता है कि जाड़ु को मालक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और धंतेरस पर जाडू घर में लाने से आपकी घर में आर्थिक सम्रिधी बढ़ती है और परिवार के लोगों की बीच में सुख शांती बनी रहती है एक बात का ध्यान रखें कि धंतेरस पर नई जाडू लाने से पहले पुराने जाडू घर से अटा दिनी चाहिए धंतेरस पर खरीदे धनिया धंतेरस के दिन साबुत खड़ा धनिया घर में लाना बहुत ही शुख होता है धंतेरस की शाम को पूझा के वक्त मालक्ष्मी और इस धन के महराग कुबेर जी को धनिया जरूर अकूर करें ऐसा करने से मालक्ष्मी सदैव आपसे प्रसन रहें दे और आपके धर में पैसो की कमी कभी नहीं पीली कोडी मालक्ष्मी को पीली कोडी बेखाती प्रिया है धन्तेरस के दिन आप 5 पीली कोड़ी जरूर खरीद कर लाएं और मालक्ष्मी के चर्णू में अर्पित करें इससे आपको धन की प्राप्ती होगी और करियर के साथ ये आपके व्यापार में भी दिन दोगुना और राच्चोगनी तरक्षी होगी धन्तेरस पर खरीदे नमक धन्तेरस के दिन वाज़ार से साबुद खड़ा नमक जरूर खरीद कर लाएं ऐसा करने से आपके घर से आर्थिक संकर दूर कोता है और धन में वर्षा होती हैं, बताया जाता है कि घर में धन की वर्षा होती है, अगर ऐसा आप करेंगे नमक लाने से आपके घर से वास्तु दूश भी मिड़ जाता है और बुरी नजर का प्रभाव भी समाथ हो जाता है वही ऐसे मानता है कि धंतीरस पर नमक घर में लाने से राहू के अश्यों को प्रभाव भी दूर कोते हैं अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आयों तुसे लाइप ज़रूर करें साथी कॉमेंट और शेयर भी करें हमारे चानल को सब्सक्राइब भी करदें ताके इन फूचर अब कोई भी वीडियो अप्रोड करें उसका नोटिपिकिशन आप तक आसानी से पहुंच आए